हेलो फ्रेंड्स, मैं उदित आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel online Study Point पर। साथियों, इस क्लास में हम देखेंगे वर्तमान में भारत के राज्यों के मुख्यमंत्री, राज्यपाल, साथ ही साथ गठन कब हुआ, राजधानी क्या है, लोकसभा की सीट कितनी है, राज्यसभा, विधानसभा और राज्यपाल। साथ ही साथ मैप में आपको दिखाऊंगा कि राज्य, राज्य कहाँ पर है मैप में। ठीक है, तो कंप्लीट अपडेटेड लिस्ट है। इसके अलावा चार राज्यों में अभी हाल ही में विधानसभा चुनाव हुआ और झारखंड के मुख्यमंत्री अभी फिलहाल नए बन गए हैं, उनका भी नाम बताऊंगा। तो कंप्लीट बहुत अपडेटेड लिस्ट है, आने वाले एग्जाम्स के लिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर्स का ट्रेंडिंग टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनेगा। चलिए फिर बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, N Chandrababu Naidu जो है आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। फोटो के साथ में साथियों आपको याद कराऊंगा, तो साइड में मैंने फोटो भी लगा दी ताकि आपको आसानी से याद हो जाए। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू बनाए गए हैं। बात की जाए आंध्र प्रदेश की, गठन कब हुआ? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। राजधानी क्या है आंध्र प्रदेश की? विशाखापट्टनम है। और अब अमरावती जो है यहाँ की अब नई राजधानी बनने जा रही है। लोकसभा की सीट है आंध्र प्रदेश में पच्चीस, राज्यसभा सीट है यहाँ पर ग्यारह, विधानसभा में एक सौ पचहत्तर सीटें हैं। वर्तमान Governor कौन है? एस अब्दुल नजीर जो है वर्तमान में Governor हो जाएंगे और वर्तमान मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू। साथियों आप हमारे साथ पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करिए और देखिए आपसे कितने प्रश्न आते हैं। वर्तमान में भारत में अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश, तो कंप्लीट मैं अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेशों की भी कंप्लीट लिस्ट बताऊंगा, तो पूरा बताइए आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन के आंसर बताइएगा, सिक्किम के मुख्यमंत्री बने हैं, इनका नाम क्या है? सही जवाब हो जाएगा option number B, Prem Singh Tamang जो है सिक्किम के वर्तमान मुख्यमंत्री हो जाएंगे। साथियों मैंने आपके लिए इस पीपीटी को बनाने में काफ़ी मेहनत किया है और डिटेल में देखा जाए तो प्रेम सिंह तमांग जो है सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा पार्टी से है। तो आप जो भी नेता मैं बताऊं उनका पार्टियों को भी नाम याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सिक्किम भारत में विलय कब हुआ? सोलह मई उन्नीस सौ पचहत्तर को हुआ था। राजधानी क्या है सिक्किम की? गंगटोक है। सिक्किम में देखते हैं लोकसभा की यहाँ पर एक सीटें हैं साथियों, राज्यसभा की यहाँ पर एक सीटें हैं और विधानसभा की कितनी सीटें? थर्टी टू सीटें हैं। वर्तमान राज्यपाल हो जाएंगे लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। ठीक है, और मैप में अगर देखा जाए सिक्किम कहाँ पर है मैप में, तो ये आप देख सकते हैं सिक्किम मैप में, यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश मैप में है। ठीक है, और यहाँ पर आंध्र प्रदेश मैप में हमने देखा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अरुणाचल प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री का नाम क्या है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पेमा खांडू जो है साथियों ये अरुणाचल प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं, ये हैं पेमा खांडू जी। डिटेल में समझा जाए तो पेमा खांडू जो है ये भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी पार्टी से हैं। और अरुणाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा कब मिला था? बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी को। राजधानी क्या है अरुणाचल प्रदेश की? तो राजधानी ईटानगर है।
लोकसभा की बात की जाए तो यहाँ पर दो सीटें हैं साथियों, और राज्यसभा की यहाँ पर याद रखिएगा एक सीटें हैं, विधानसभा की साठ सीटें हैं। राज्यपाल कौन है वर्तमान में? तो कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक राज्यपाल है वर्तमान में ये, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश के। और मैप में मैंने आपको दिखाया, ये आप देख सकते हैं ये वाला पार्ट जो है ये ये यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है अरुणाचल प्रदेश है मैप में, ठीक है साथियों। साथियों अगर आपको क्लास पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको मेरी क्लास कैसी लग रही है। नेक्स्ट है, ओडिशा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? ओडिशा के वर्तमान मुख्यमंत्री देखिए ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा, मोहन चरण मांझी। और ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है साथियों, इसमें आप फाइव स्टार लगा लीजिए, क्योंकि ओडिशा में पहली बार, ओडिशा जब से राज्य बना तब से पहली बार यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है। और भारतीय जनता पार्टी से पहले यहाँ पर बीजू जनता दल बीजी डे की सरकार थी, यहाँ पर नवीन पटनायक थे, लेकिन अब यहाँ पर बीजेपी के मुख्यमंत्री बन गए हैं मोहन चरण मांझी। और ये फोटो में देख सकते हैं मोहन चरण मांझी। बात की जाए यहाँ पर उड़ीसा राज्य का, तो राज्य का दर्जा मिला एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को। राजधानी क्या है उड़ीसा की? भुवनेश्वर यहाँ की राजधानी है। लोकसभा की इक्कीस सीटें यहाँ पर, राज्यसभा की दस सीटें हैं और विधानसभा की एक सौ सैंतालीस सीटें हैं। वर्तमान राज्यपाल कौन है उड़ीसा के? रघुवर दास हैं वर्तमान राज्यपाल उड़ीसा के। और उड़ीसा को अगर मैप में देखा जा सकती है तो ये आप ये वाला जो पार्ट देख पा रहे हैं येलो वाला, ये ये जो है ये उड़ीसा है, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करता हूँ आपको क्लास पसंद आ रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इसका आंसर करिए। छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बने हैं, इनका क्या नाम हो जाएगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर बी जो है सही जवाब हो जाएगा, विष्णुदेव साय। विष्णुदेव साय जो है साथियों ये छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बने हैं, ये भारतीय जनता पार्टी से हैं, ठीक है। और बात किया जाए छत्तीसगढ़ की तो ये भारतीय जनता पार्टी से संबंधित है। छत्तीसगढ़ का गठन कब हुआ था? एक नवंबर सन 2000 में। और ये मध्य प्रदेश से अलग होकर सन 2000 में अलग राज्य बना और राजधानी यहाँ की क्या है? नया रायपुर है। लोकसभा की बात की जाए तो लोकसभा की ग्यारह सीटें हैं, राज्यसभा की पाँच सीटें हैं और विधानसभा की यहाँ पर नब्बे सीटें हैं। वर्तमान राज्यपाल कौन है छत्तीसगढ़ के? याद रखिएगा विश्वभूषण हरिचंद्रन जो है वर्तमान में राज्यपाल हैं। और मैप में अगर देखा जाए छत्तीसगढ़ कहाँ पर है तो ये आप जो देख सकते हैं ये वाला पार्ट ये क्या है? छत्तीसगढ़ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा साथियों, तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री बने हैं, इनका नाम क्या है? करेक्ट आंसर हो जाएगा रेवंत रेड्डी जो है साथियों तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। और ये आप फोटो में देख सकते हैं ये है रेवंत रेड्डी जी। रेवंत रेड्डी की पार्टी की बात की जाए तो ये कांग्रेस पार्टी से हैं। तेलंगाना राज्य का गठन कब हुआ था? तो 2 जून 2014 को सबसे लेटेस्ट सबसे नया राज्य है, 2 जून 2014 को बनाया गया भारत का नया राज्य। और मैप में देखा जाए तेलंगाना कहाँ पर है तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जहाँ पर मैं डार्क मार्क कर रहा हूँ ये है तेलंगाना, ठीक है। तेलंगाना की राजधानी हो जाएगी हैदराबाद। बात किया जाएगा लोकसभा सीट की तो लोकसभा यहाँ पर सत्रह सीटें हैं। राज्यसभा कितनी सीटें हैं? सात सीटें हैं। विधानसभा की कितनी सीटें हैं यहाँ पर तेलंगाना में? तो एक सौ उन्नीस सीटें हैं। राज्यपाल कौन है वर्तमान में तेलंगाना के? तमिलिसाई सुंदर राजन, ठीक है, टी सुंदर राजन इनको शॉर्ट कट इनका नाम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? कर्नाटका के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं सिद्धारमैया, तो ऑप्शन नंबर बी सही जवाब हो जाएगा। सिद्धारमैया जो है कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं। फोटो में देखिए ये हैं कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री सिद्धारमैया। कर्नाटका की बात की जाए तो ये सिद्धारमैया जो है ये कांग्रेस पार्टी से हैं। और कर्नाटक राज्य के डिटेल के बारे में बात की जाए तो कर्नाटक का गठन कब हुआ था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कर्नाटक राज्य बना था। राजधानी क्या है? बेंगलुरु है। लोकसभा की बात की जाए तो लोकसभा की यहाँ पर अट्ठाईस सीटें हैं, राज्यसभा की बारह सीटें हैं और विधानसभा की दो सौ चौवालीस सीटें हैं। राज्यपाल कौन है? थावरचंद गहलोत। साथियों देखिए इस वीडियो को आप बीच में स्किप करके मत जाइएगा, ठीक है, क्योंकि काफ़ी क्लास इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। ऑल एग्जाम में आपके यहाँ से एक सौ दो क्वेश्चन तो जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। और कर्नाटका की बात हो रही थी तो यहाँ पर आप ये देख सकती हैं, ये वाला जो पार्ट आप देख रही है कर्नाटक है और यहाँ पर आप बेंगलुरु राजधानी देख सकती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा सुखविंदर सिंह सुक्खू। हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं, ये सुखविंदर सिंह सुक्खू हैं और ये कांग्रेस पार्टी से हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू। गठन कब हुआ था हिमाचल प्रदेश का? 25 नवंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को। यहाँ की दो राजधानियाँ देखिए, शिमला यहाँ की जो है समर कैपिटल है और विंटर कैपिटल क्या है? धर्मशाला है, ठीक है। लोकसभा की यहाँ पर चार सीटें हैं, राज्यसभा की तीन सीटें हैं और विधानसभा की यहाँ पर अड़सठ सीटें हो जाएंगी, ठीक है। वर्तमान राज्यपाल कौन है हिमाचल प्रदेश के? शिव प्रसाद शुक्ल जो है हिमाचल प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल हैं। और मैप में अगर देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला जो पार्ट है हिमाचल प्रदेश है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री बने हैं, इनका नाम क्या है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भजनलाल शर्मा जो है राजस्थान के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं और ये हैं भजनलाल शर्मा जी। और भजनलाल शर्मा जी जो है भारतीय जनता पार्टी से हैं, बीजेपी पार्टी से हैं। राजस्थान राज्य का गठन हुआ था तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को। राजधानी क्या है? जयपुर है। लोकसभा की कितनी सीटें राजस्थान में? पच्चीस सीटें हैं। राज्यसभा की दस सीटें हैं और विधानसभा की कितनी सीटें हैं? दो सौ सीटें हैं। राज्यपाल कौन है राजस्थान के? कलराज मिश्रा राजस्थान के राज्यपाल। राजस्थान को मैप में अगर आप देखिए तो ये यहाँ पर आप जो देख सकते हैं ये है राजस्थान, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान, तो एक पॉइंट आप ये भी नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा, त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री बने हैं, इनका नाम क्या है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि माणिक साहा जो है साथियों त्रिपुरा के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। और बात की जाए माणिक साहा की तो ये भारतीय जनता पार्टी से संबंधित हैं। और त्रिपुरा राज्य के रूप में गठन कब हुआ था? इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को। राजधानी क्या है? अगरतला है त्रिपुरा की वर्तमान राजधानी। लोकसभा की दो सीटें हैं, राज्यसभा की एक सीटें और विधानसभा की साठ सीटें हैं। राज्यपाल कौन है? इंद्र सेना रेड्डी नल्लू जो है ये राज्यसभा यहाँ पर राज्यपाल है वर्तमान में, याद रखिएगा त्रिपुरा के राज्यपाल इंद्र सेना रेड्डी नल्लू। और त्रिपुरा को बात किया जाए, मैप में देखा जाएगा तो यहाँ पर आप जो देख सकते हैं ये रहा, ये त्रिपुरा रहा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों हमारा, गोवा राज्य के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही जवाब हो जाएगा Pramod Sawant, option number B सही जवाब हो जाएगा। प्रमोद सावंत जो है वर्तमान में क्या है, गोवा के मुख्यमंत्री हैं। और ये फोटो में देखिए ये है प्रमोद सावंत, ठीक है। प्रमोद सावंत जो है साथियों ये भारतीय जनता पार्टी से संबंधित हैं। गोवा राज्य की बात की जाए तो गठन हुआ था तीस मई उन्नीस सौ सतासी को। गोवा की राजधानी क्या है, पणजी है। लोकसभा की यहाँ पर दो सीटें हैं साथियों, राज्यसभा की एक सीटें और विधानसभा की जो है चालीस सीटें हैं। राज्यपाल कौन है गोवा के वर्तमान में? पी एस श्रीधरन पिल्लई जो है वर्तमान में गोवा के राज्यपाल हैं। और गोवा को मैप में देखा जाए तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो छोटा सा पार्ट आप देख रहे हैं ये गोवा है, बहुत सुंदर स्टेट है गोवा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा, मणिपुर के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही जवाब हो जाएगा साथियों बीरेन सिंह। एन बीरेन सिंह जो है वर्तमान में मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं साथियों, और बहुत ये चर्चा में रहा है मणिपुर राज्य, इसलिए साथियों ये यहाँ पर आप जो है थ्री स्टार लगा लीजिएगा इस क्वेश्चन को, याद रखिएगा मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह। आपको बता दें साथियों कि मणिपुर में के जो मुख्यमंत्री हैं भारतीय जनता पार्टी से हैं, बीजेपी पार्टी के यहाँ पर सरकार है। मणिपुर की स्थापना हुई थी 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को। राजधानी यहाँ की है इम्फाल। लोकसभा की बात की जाए तो लोकसभा की यहाँ पर दो सीटें हैं, राज्यसभा की बात की जाए तो एक सीटें हैं और विधानसभा की यहाँ पर साठ सीटें हैं साथियों। और राज्यपाल कौन है मणिपुर के, तो याद रखिएगा अनसुईया उइके जो हैं ये वर्तमान में मणिपुर के राज्यपाल हैं। और मणिपुर को मैप में देखिए यहाँ पर है मणिपुर, ठीक है ये। नेक्स्ट देखिए पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही जवाब हो जाएगा ममता बनर्जी जो है साथियों मणिपुर पश्चिम बंगाल की वर्तमान में राज्यपाल मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं ममता दीदी। और ममता बनर्जी का संबंध जो है किस पार्टी से है, तो तृणमूल कांग्रेस पार्टी से है ये, ठीक है। और पश्चिम बंगाल की बात की जाए साथियों तो ये स्थापना कब हुई थी, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को स्थापना हुई थी, ठीक है ना। और राजधानी क्या है पश्चिम बंगाल की, कोलकाता है। लोकसभा की बयालीस सीटें हैं, राज्यसभा की सोलह सीटें और विधानसभा की दो सौ चौरानवे सीटें हैं। राज्यपाल हैं डॉक्टर सी वी आनंद बोस। और बात की जाए पश्चिम बंगाल की तो मैप में आप देख सकते हैं ये रहा वेस्ट बंगाल, ठीक है। नेक्स्ट है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा एम एम के स्टालिन, यानी कि मुथुवेल करुणानिधि स्टालिन वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं और ये हैं एम के स्टालिन। डिटेल में समझा जाए तो एम के स्टालिन ये जो है डीएमके पार्टी यानी कि द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, इस पार्टी का नाम है इनका डीएमके पार्टी। तमिलनाडु राज्य का गठन कब हुआ था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। राजधानी क्या है यहाँ की? तो राजधानी है चेन्नई, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो लोकसभा की यहाँ पर थर्टी नाइन सीटें हैं। राज्यसभा की बात की जाए तो राज्यसभा की अठारह सीटें हैं, विधानसभा की टू थर्टी फोर सीटें हैं, ठीक है। राज्यपाल कौन हो जाएंगे? तो राज्यपाल हैं आर एन रवि। बात की जाए अगर तमिलनाडु की तो तमिलनाडु को आप मैप में देख सकते हैं, ये जो आप ग्रीन वाला पार्ट दिख रही है तमिलनाडु, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों, केरल राज्य के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी पिनराई विजयन, यानी पी विजयन जो है साथियों ये केरला के वर्तमान मुख्यमंत्री हो जाएंगे, ठीक है। और केरल के ये मुख्यमंत्री की फोटो आप देख सकते हैं। पिनराई विजयन साथियों ये भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से हैं, तो इनका पार्टी का नाम याद रखिएगा। बात की जाए केरल की तो गठन कब हुआ था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को केरला का गठन हुआ था। राजधानी क्या है केरल की? तिरुवनंतपुरम है। लोकसभा कितनी सीटें हैं? लोकसभा के साथियों यहाँ पर बीस सीटें हैं, राज्यसभा की नौ सीटें हैं, विधानसभा की यहाँ पर टोटल वन फोर्टी सीटें हैं। राज्यपाल कौन है वर्तमान में केरल के? आरिफ मोहम्मद खान जो है वर्तमान में राज्यपाल हैं केरल के। और मैप में देखिए यहाँ पर ये रहा केरल। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही जवाब हो जाएगा योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं बुलडोजर बाबा योगी आदित्यनाथ, ये आप फोटो में देख सकते हैं, ठीक है। और योगी आदित्यनाथ भारतीय जनता पार्टी से संबंधित हैं। ये राज्य का दर्जा मिला था यूपी को चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। राजधानी है लखनऊ। और लोकसभा की उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक सीटें भारत में अस्सी सीटें हैं, राज्यसभा की इकतीस सीटें हैं और विधानसभा की चार सौ तीन सीटें हैं। एक क्वेश्चन और बनता है यहाँ पर कि भारत में सर्वाधिक लोकसभा की सीटें किस राज्य में, तो वह उत्तर प्रदेश में, ठीक है। और उत्तर प्रदेश को आप देख सकते हैं जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा? उत्तर प्रदेश है, ठीक है। राज्यपाल कौन है यूपी की? आनंदीबेन पटेल है। तो ये आपको सारे फैक्ट साथी इस तरीके से मैं करा रहा हूँ। वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए साथियों, महाराष्ट्र राज्य के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी एकनाथ शिंदे जो है साथियों ये कौन है? महाराष्ट्र के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं, ये हैं एकनाथ शिंदे जी। और ये शिवसेना पार्टी से हैं एकनाथ शिंदे, ठीक है। और महाराष्ट्र राज्य का गठन हुआ था एक मई उन्नीस सौ साठ को। राजधानी क्या है महाराष्ट्र की? मुंबई है। लोकसभा की यहाँ पर सीट कितनी है? फोर्टी एट है। राज्यसभा की उन्नीस सीटें हैं और विधानसभा की टू एट्टी एट, दो सौ अठासी सीटें हैं विधानसभा की। राज्यपाल कौन हो जाएंगे? तो रमेश बैस जो है वर्तमान में कौन है? राज्यपाल हैं महाराष्ट्र के। और महाराष्ट्र को मैप में अगर देखा जाए तो ये जो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ यहाँ पर ये, ये है महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हरियाणा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? हरियाणा के मुख्यमंत्री का नाम है नायब सिंह सैनी। ये भी हाल फिलहाल में बने हैं इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हैं। इसमें आप साथियों फाइव स्टार जरूर लगा लीजिएगा, ठीक है। चलिए, और ये आप देख सकते हैं ये रहे हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी। ये भारतीय जनता पार्टी से संबंधित हैं। और राज्य का दर्जा कब मिला हरियाणा को? एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ को। राजधानी क्या है? चंडीगढ़ है। लोकसभा की दस सीटें हैं, राज्यसभा की पाँच सीटें हैं और विधानसभा की नब्बे सीटें हैं। राज्यपाल कौन है हरियाणा के? बंडारू दत्तात्रेय जो है ये वर्तमान में हरियाणा के राज्यपाल हैं। और मैप में अगर देखा जाए हरियाणा कहाँ पर है साथियों, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है।
ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 2024 में बिहार के नौवीं बार मुख्यमंत्री कौन बनाए गए हैं? सही जवाब हो जाएगा नीतीश कुमार साथियों जो है ये बिहार के मुख्यमंत्री नौवीं बार बने हैं, ठीक है, रिकॉर्ड नौवीं बार। ये आप फोटो में देख सकते हैं। नीतीश कुमार जनता दल पार्टी से हैं, ठीक है, जेडीयू इनकी पार्टी का नाम है, ठीक है। और स्थापना कब हुई थी बिहार की? 22 मार्च 1912 को ब्रिटिश प्रांत उस टाइम पर। राजधानी है इसकी पटना। और लोकसभा की यहाँ पर 40 सीटें हैं, राज्यसभा की 16 सीटें हैं, विधानसभा की यहाँ पर 243 सीटें हैं। राज्यपाल कौन है बिहार के? राजेंद्र अरलेकर जो है वर्तमान बिहार के राज्यपाल हैं। और बिहार को आप अगर मैप में देखेंगे तो ये रहा यहाँ पर ये बिहार, ठीक है, और ये पटनी, पटना यहाँ की राजधानी है। नेक्स्ट देखिए, गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन बनाए गए हैं? सही जवाब हो जाएगा भूपेंद्र पटेल जो है ये गुजरात के वर्तमान में मुख्यमंत्री हो जाएंगे भूपेंद्र पटेल, तो ऑप्शन नंबर भी सही जवाब हो जाएगा। ये फोटो में आप देख सकते हैं भूपेंद्र पटेल हैं। भूपेंद्र पटेल का संबंध भारतीय जनता पार्टी से है। गठन कब हुआ था राज्य का? गुजरात का 1 मई 1960 को गुजरात का गठन हुआ था और राजधानी है यहाँ की गांधीनगर। लोकसभा कितनी सीटें हैं? लोकसभा की 26 सीटें हैं, राज्यसभा की 11 सीटें हैं और विधानसभा की एक सौ बयासी सीटें हैं। वर्तमान राज्यपाल कौन है गुजरात के? आचार्य देवव्रत वर्तमान में राज्यपाल हैं। साथियों एक फैक्ट याद रखिए, क्वेश्चन एग्जाम में बनता है, गुजरात और महाराष्ट्र दिवस, गुजरात और महाराष्ट्र दिवस जो है कब मनाया जाता है? याद रखिएगा 1 मई को गुजरात और महाराष्ट्र राज्य दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और गुजरात को आप देखेंगे तो यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं। असम के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? सही जवाब हो जाएगा हेमंत बिस्वा शर्मा जो है ये वर्तमान में असम के मुख्यमंत्री का नाम है हेमंत बिस्वा शर्मा। ये है वर्तमान में असम के मुख्यमंत्री। बता दें हेमंत बिस्वा शर्मा जो है भारतीय जनता पार्टी से हैं। असम राज्य का दर्जा मिला था 26 जनवरी 1950 को। राजधानी क्या असम की? दिसपुर है। लोकसभा की 14 सीटें हैं, राज्यसभा की 7 सीटें हैं, विधानसभा की 126 सीटें हैं। राज्यपाल कौन है असम के? गुलाब चंद्र कटारिया हैं, ठीक है। और असम को अगर आप मैप में देखेंगे तो यहाँ पर ये जो देख पा रहे हैं येलो वाला पार्ट, ये है असम। नेक्स्ट देखिए, नई दिल्ली के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? तो सबको पता है अरविंद केजरीवाल है, जो कि अभी जेल में बंद है वर्तमान में। इनकी फिलहाल जो वाइफ है, ठीक है, सुनीता केजरीवाल, ये वर्तमान में का मुख्यमंत्री का पद संभाल रही हैं। तो यहाँ पर लेकिन अभी वर्तमान में ये जेल में बंद हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री, ठीक है। और अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टी से हैं। लोकसभा की 7 सीटें हैं और उपराज्यपाल है विनय कुमार सक्सेना। बात किया जाए यहाँ पर आप दिल्ली जो कि भारत का केंद्र शासित प्रदेश भी है। नेक्स्ट देखिए, पंजाब राज्य के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? मुख्यमंत्री का नाम क्या है? तो भगवंत मान जो है ये पंजाब के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। फोटो में आप देख सकते हैं।
भगवंत मान साथियों आम आदमी पार्टी से हैं। पंजाब राज्य का गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस को। पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है। लोकसभा की तेरह सीटें हैं, राज्यसभा की सात सीटें हैं, विधानसभा की एक सौ सत्रह सीटें हैं। राज्यपाल कौन है पंजाब के? बनवारी लाल पुरोहित हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मेघालय के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही जवाब हो जाएगा कॉनराड संगमा जो है वर्तमान में मेघालय के मुख्यमंत्री हो जाएंगे। फोटो में आप देख सकते हैं कॉनराड संगमा। तो कॉनराड संगमा ये नेशनल पीपुल्स पार्टी से हैं। मेघालय राज्य की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1970 को। राजधानी क्या है मेघालय की? शिलोंग है राजधानी। और लोकसभा की कितनी सीटें हैं? दो सीटें हैं। राज्यसभा की एक सीटें हैं। विधानसभा की यहाँ पर जो है साठ सीटें हैं, ठीक है। बात की जाए राज्यपाल की, तो राज्यपाल कौन है वर्तमान में? फागू चौहान जो है वर्तमान में राज्यपाल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पुडुचेरी के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही जवाब हो जाएगा एन रंगास्वामी जो है वर्तमान में पुडुचेरी के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। ये है N Rangaswamy. N Rangaswamy all India NR Congress party से हैं। पुडुचेरी की स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ चौवन को। पुडुचेरी की राजधानी पुडुचेरी है। उपराज्यपाल है तमिलिसाई सौंदरराजन। लोकसभा की यहाँ पर एक सीटें हैं और राज्यसभा की एक सीटें हैं। अगर आप यहाँ पर देखेंगे बाकी डिटेल साथियों, तो पुडुचेरी को अगर आप देखेंगे कहाँ पर है पुडुचेरी, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो है पुडुचेरी, ठीक है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही जवाब हो जाएगा पुष्कर सिंह धामी। पुष्कर सिंह धामी जो है वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। और ये हैं पुष्कर सिंह धामी। बात किया जाए पुष्कर सिंह धामी जो है ये भारतीय जनता पार्टी से हैं, बीजेपी से हैं। और गठन कब हुआ था उत्तराखंड का? नौ नवंबर सन 2000 में। राजधानी क्या है उत्तराखंड की? देहरादून एक है जो विंटर कैपिटल है और समर कैपिटल है गैरसैंण। लोकसभा की यहाँ पर पाँच सीटें हैं, राज्यसभा की तीन सीटें हैं, विधानसभा के इकहत्तर सीटें हैं। राज्यपाल कौन उत्तराखंड के? गुरमीत सिंह जो है वर्तमान में उत्तराखंड के राज्यपाल हैं। और उत्तराखंड को आप मैप में देख सकते हैं, ये जो है यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट देखिएगा, झारखंड के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। झारखंड के जो मुख्यमंत्री नए बनाए गए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी हाल ही में, ठीक है। तो ये हेमंत सोरेन जो है झारखंड के नए मुख्यमंत्री हैं। चंपई सोरेन इससे पहले थे, लेकिन अभी तक ये हेमंत सोरेन जेल में बंद थे। ईडी इनको गिरफ्तार कर लिया था। अब ईडी ने इनको जो है अभी इनको जमानत मिल गई है और अभी ये हेमंत सोरेन झारखंड के फिर से मुख्यमंत्री बना दिए गए हैं। हेमंत सोरेन की बात की जाए तो झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी से यानी जेएमएम से हैं। झारखंड राज्य का गठन हुआ था पंद्रह नवंबर सन 2000 में। राजधानी क्या है? रांची है। लोकसभा की इकतालीस सीटें हैं, राज्यसभा की छः सॉरी लोकसभा की चौदह सीटें यहाँ पर, राज्यसभा की छः सीटें और विधानसभा की इक्यासी सीटें हैं। राज्यपाल कौन है? सीपी राधाकृष्णन। काफ़ी चर्चा में रहा झारखंड राज्य, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हमारा साथियों, नागालैंड के नागालैंड के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर हेमंत सोरेन, सॉरी नागालैंड के मुख्यमंत्री का नाम है वी नारायण स्वामी, ठीक है। तो याद रखिए सॉरी सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर मुझसे मिस्टेक हो गई है। तो ऑप्शन बी नागालैंड के मुख्यमंत्री नेफी रियो साथियों, ठीक है। नेफी रियो जो है साथियों वो नागालैंड के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। तो एक मिनट यहाँ पर, ठीक है, हाँ, तो नेफी रियो जो है साथियों वर्तमान में नागालैंड के मुख्यमंत्री हो जाएंगे और ये आप देख सकते हैं नागालैंड के मुख्यमंत्री। बात की जाए नेफी रियो की तो नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी से हैं। नागालैंड की स्थापना कब हुई थी साथियों? तो एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को। राजधानी क्या है? कोहिमा है। लोकसभा कितनी सीटें हैं? एक है। राज्यसभा की एक सीटें और विधानसभा की साठ सीटें हैं। राज्यपाल कौन है? तो एल गणेशन जो है वर्तमान में नागालैंड के राज्यपाल हैं। और नागालैंड को अगर आप देखें तो यहाँ पर ये नागालैंड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो मोहन यादव जो है साथियों ये वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हो जाएंगे, ठीक है। मोहन यादव राइट आंसर है। और ये आप मोहन यादव को फोटो में देख सकते हैं। डिटेल में समझा जाए तो मोहन यादव भारतीय जनता पार्टी से हैं और गठन कब हुआ था राज्य का? तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। राजधानी क्या है? भोपाल है साथियों। लोकसभा की उनतीस सीटें हैं, राज्यसभा की ग्यारह सीटें हैं, विधानसभा की दो सौ तीस सीटें हैं। राज्यपाल कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन हमारे, मिजोरम के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही जवाब हो जाएगा लाल दुहोमा जो है मिजोरम के वर्तमान मुख्यमंत्री हो जाएंगे, ठीक है। और ये आप लाल दुहोमा जी को देख सकते हैं। पार्टी की बात की जाए तो साथियों ये जोरम पीपुल मूवमेंट पार्टी से हैं, ठीक है। जोरम पीपुल मूवमेंट मूवमेंट पार्टी। राज्य के रूप में स्थापना हुई थी बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी को। राजधानी क्या है? आइजॉल है। लोकसभा की एक सीटें हैं, राज्यसभा की एक सीटें हैं, विधानसभा की यहाँ पर चालीस सीटें हैं। राज्यपाल कौन है? डॉक्टर हरि बाबू कंभापति जो है वर्तमान में मिजोरम के राज्यपाल हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब देखेंगे सभी केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल और लेफ्टिनेंट गवर्नर। बात की जाए अंडमान निकोबार के उपराज्यपाल हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर का क्या नाम है? सही जवाब हो जाएगा देवेंद्र कुमार जोशी, ठीक है। देवेंद्र कुमार जोशी जो है साथियों वर्तमान में लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। अंडमान निकोबार की बात की जाए तो इसकी स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। इसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है अंडमान और निकोबार आइसलैंड, ठीक है ये। नेक्स्ट देखिए लद्दाख के उपराज्यपाल लेफ्टिनेंट गवर्नर का क्या नाम है? सही जवाब हो जाएगा बी डी मिश्रा। तो ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा। बी डी मिश्रा जो है ये लद्दाख के उपराज्यपाल हो जाएंगे। और लद्दाख की स्थापना कब हुई थी? इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को। राजधानी क्या है? लेह और कारगिल। तो यहाँ पर आप जो मैप में देख सकते हैं ये वाला पार्ट ये अपना लद्दाख है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल लेफ्टिनेंट गवर्नर का क्या नाम है? सही जवाब हो जाएगा मनोज सिन्हा। मनोज सिन्हा जो है वर्तमान में जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, या फोटो में देख सकते हैं। और जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश कब बना था? इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को। जम्मू कश्मीर की राजधानी क्या है? जम्मू शीतकालीन राजधानी और ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। तो लद्दाख और साथियों जम्मू कश्मीर ये दोनों इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थे। नेक्स्ट देखिए लक्षद्वीप के प्रशासक का नाम क्या है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है प्रफुल्ल खोदा पटेल। ये जो है वर्तमान में लक्षद्वीप के प्रशासक प्रशासक है, ठीक है, प्रफुल्ल पटेल। बात की जाए लक्षद्वीप की तो स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, राजधानी कवरत्ती है।
नेक्स्ट है, दादर और नगर हवेली और दमन द्वीप के प्रशासक का क्या नाम है? तो सही जवाब हो जाएगा option number D, Praful Patel जो है ये हैं वर्तमान में, ठीक है। तो याद रखिएगा ये जो है साथियों लक्षद्वीप के और दादर नगर हवेली दमन द्वीप के भी प्रशासक है दोनों के। चंडीगढ़ के प्रशासक का क्या नाम है साथियों? सही जवाब हो जाएगा बनवारी लाल पुरोहित जो है चंडीगढ़ के प्रशासक हैं, ठीक है। ये रिजाइन दे दिए थे लेकिन अभी फिलहाल पद पर बने हुए हैं, ठीक है। और चंडीगढ़ की स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ को। चंडीगढ़ पंजाब हरियाणा की राजधानी भी है, ठीक है। तो हमने साथियों यहाँ पर कंप्लीट जो है देखा है, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा ये, ठीक है। पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको क्लास कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा सारे बच्चे, और किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और इसका पीडीएफ फाइल अगर आपको चाहिए साथी तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा Online Study Point. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और अच्छा सा कमेंट करके हमारा हौसला जरूर बढ़ाइएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत।